दोस्तों अगर आपका नाम भी true caller पर so होता है और आप अपने उस नाम को हटाना चाहते हैं तो यह video आपके लिए है क्योंकि friends जब कोई आपको call करता है या फिर आप आपको call करते हैं और उसके मुवाइल में true caller पर आपका नाम सो होता है तो वह पहले से जान जाता है कि हमें कौन call कर रहा है तो फ्रेंट्स ही कैदी आप भी अपने उस सो हुने वाले नाम को ड्रू कॉलर पर सो हुने वाले नाम को हटाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें और अच्छे से देखें नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सैलिंद प्रताप सिंग आप देख रहे हैं तो दोस्तों TrueC graduated से हमें अपना नाम डिलीट करने के लिए नाम हटाने के लिए सबसे पहले अपने वाल में किसी एक ब्राउजर को आपन करना है यहाँ पर हमने Chrome ब्राउजर को आपन किया है आप देख सकते हैं पर उपन करने के बाद इसके सर्च बार में हमें टाइप करना है True Color Unlist Page तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Search Box में हमने टाइप कर दिया है True Color Unlist Page आपको भी इसी प्रकार से लिख देना है और इसे सर्च कर देना है जैसे ही आप सर्च करेंगे हमारे सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है यहाँ पर आप पहला बाला लिंक ही देख सकते हैं How do I Unlist My Phone Number तो फ्रेंट्स यहाँ हो सकता है आपके मुवाइल में नीचे सो हो लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं नीचे कुछ इंट्रक्शन्स भी दिये गए हैं कि किस प्रकार से हमें जो है वो मुवाइल नमर को Unlist करना है True Color में से अपनी नाम को हटाना है तो फ्रेंट्स चलिए अब हम जान लेते हैं कि हमें अपने नाम को True Color से कैसे हटाना है तो फ्रेंट्स जाब आप उपर की और इस तरह से आ जाएंगे तो फ्रेंट्स यहां पर देखेंगे आप यहां पर Base लिखा हुआ है Blue Color में तो फ्रेंट्स हमें Base पर Click कर देना है इस परकार से चलिए मैं भी यहां पर कर देता हूं देखिए मैंने web page पर click कर दिया है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इस परकार का interface हमारे सामने आ जाता है तो friends उपर आप number को search भी कर सकते हैं और नीचे यहाँ से अपने mobile number को unlist कर सकते हैं और यहाँ पर जब आप unlist कर देंगे अपने mobile number को तो आपका जो भी नाम true color पर सो होता है वो नाम यहाँ से 24 घंटे के अंदर जो है वो remove हो जाता है इसके interactions भी आप पढ़ सकते हैं उपर देखिए यहाँ पर तो चलिए हम किसी एक number को यहाँ से हटा के देख लेते हैं उस number पर जो भी नाम सो होता है उसका नाम हटा के यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ तो friends हमें कैसे अटाना है उसके लिए देखिए यहाँ पर example में हमें with code number डालना है किस परकार से डालना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ देखिए जैसे कि हम इंडिया से हैं सबसे पहले हमें plus economy लिखना होता है 91 तो यहाँ पर हमने 91 लिख दिया है 91 लिखने के बाद friends हमें उस number को type करना है जिस number पर नाम सो हो रहा है और हमें उस नाम को remove करना है तो हमारे किसी number पर नाम सो हो रहा होता है जब हम उस number को यहाँ पर type कर देते हैं तो वह है नाम जो है वो remove हो जाता है जब उस number से हम किसी को call करेंगे तो cable number ही जाएगा उसके पास हमारा नाम सो नहीं होगा भले ही वह है true color use क्यूं नहीं कर रहा हो तो चलिए यहाँ पर मैं एक number को डाल देता हूँ और कैसे unlist करना है वो भी आपको दिखा देता हूँ तो इस परकार से आपको अपना number डाल देना है वह है number यहाँ पर डालना है जिस number का नाम आप delete करना चाहते हैं remove करना चाहते हैं चलिए इस परकार से आप जब number को डाल देंगे तो नीचे आपको एक capture देख जाएगा यहाँ पर देखिए I am not a robot आपको इस box में tick mark लगा देना है जैसे ही आप इसे touch करेंगे तो देखिए यहाँ पर इस परकार से tick mark लग जाता है और friends नीचे आप देख रहे हैं unlist phone number तो यहाँ पर जो unlist phone number वाला option यहाँ पर सो होने लगा है इस पर हमें click करना है जैसे हमें इस पर click करेंगे यहाँ पर आपको confirm करना है तो confirm करने के लिए नीचे unlist पर आपको click करना है जैसे आप unlist पर click करेंगे आपका number जो है वो यहाँ से remove हो जाएगा delete हो जाएगा देखि समाज आई होगी अच्छी लगी होगी यदि आपके मन में फिर भी कोई सवाल उठता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं तो प्रेंट चलता हूं फिर मिलूगा अगले किसी वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार